गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं NEET 2025 के लिए टारगेट बैच। बच्चों, सबसे पहली बात कि इस कोर्स को लेके मैं बहुत एक्साइटेड हूं और ये कोर्स सिर्फ और सिर्फ नीट वाले बच्चों के लिए, यानी नीट ड्रॉपर और जो 11th से 12th moving है, ये दोनों बच्चे देख सकते हैं। कौन-कौन देख सकते हैं? जिन्होंने 12th कर लिया है या जो अभी 11th से 12th में आए हैं। कहने का मतलब है ये नीट ड्रॉपर और साथ ही साथ जो 12th में है उन बच्चों के लिए है। क्लियर है? अब ऐसे देखो, देखने को तो कोई भी देख सकता है, लेकिन मेरा फोकस जो है वो 2025 के लिए, NEET 2025 के लिए। क्लियर? अब आज मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा कि ये कोर्स हम लोग कैसे कैसे करेंगे, इसमें क्या-क्या चीज रहेंगी और कोर्स कैसे कंप्लीट होगा। क्लियर है बच्चों? सबसे पहली बात कि आपको सारे लेक्चर्स लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, जैसा कि जेई टारगेट में हो रहा है। तो यहाँ पे नीट टारगेट के भी लेक्चर्स टोटल लाइव होंगे और ये पूरा लेक्चर आपको, सारे लेक्चर्स, सारे चैप्टर के लेक्चर्स, सारा डीपीपी सॉल्यूशन, सब कुछ आपको यूट्यूब पे ही मिलेगा। ठीक है ना? यूट्यूब पे ही रहेगा, इसी चैनल पे रहेगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्लियर है? चलो, तो अब हम लोग बात करते हैं कि हम लोग करेंगे क्या-क्या। बच्चों, ये एक डिटेल्ड कोर्स होगा, ऐसा कुछ नहीं है कि हम लोग शॉर्ट कोर्स, शॉर्ट कोर्स है कि बस जल्दी जल्दी प्रॉब्लम कर लें या केवल थ्योरी कर लें। ये प्रॉपर एक नीट के स्टूडेंट को जो चाहिए कि जितनी थ्योरी चाहिए और जितनी प्रॉब्लम के प्रैक्टिस चाहिए, वो सब कुछ यहाँ पे आपको अवेलेबल होगा बच्चों। क्लियर है? अब इसमें देखो, सबसे पहली बात, नीट में जैसा कि तुम देख रहे हो कि बच्चों की संख्या जो हर साल एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, उनमें बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है। दूसरा, आप कट ऑफ देख लो, out of, out of 720, 720 cut off जो जा रहा है एमबीबीएस सीट के लिए, गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट के लिए, अगर आप 625 के ऊपर हो तब आप सेफ हो। कहने का मतलब है 610, 615 भी लाके आप कंपीट कर सकते हो, लेकिन आप अपने आप को सिक्योर्ड तब मानोगे जब आपके मार्क्स 625 से ऊपर होंगे। क्लियर? अब इसमें क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है जबकि ये कितना हाई मार्क्स है? अगर तुम देख लो तो ये करीब करीब इसका 90% मार्क्स आ रहा है। यानी कि अब किसी एग्जाम का, किसी एग्जाम का बच्चों कट ऑफ जो है वो 90% से ऊपर जा रहा है। जस्ट इमेजिन कि एग्जाम कितना टफ हो गया है। यानी नीट का एग्जाम आज के डेट में मेरे हिसाब से टफेस्ट एग्जाम है।
अब कहोगे कैसे? क्वेश्चन वाइज ये आसान है, ठीक है ना। इसमें पेपर में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, चाहे वो फिजिक्स के हों या केमिस्ट्री के हों या बायोलॉजी के हों, पिछले लास्ट टेन इयर्स का आप ट्रेंड देखते चले जाओ तो क्वेश्चंस के लेवल आपका डाउन हो रहा है, है ना। क्वेश्चन अब आसान आ रहे हैं, लेकिन आप याद रखना कंपटीशन जो होता है वो टफ या आसान क्वेश्चन के आधार पे नहीं होता है, वो होता है नंबर ऑफ सीटें कितनी है और नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं। तो एग्जाम में अपीयर होने वाले बच्चों की संख्या तो 25 लाख तक पहुंच गई है, और दूसरी बात है कि सीटें जो हैं वो 15 टू 14,000 है, जो मैं I guess इतना के आसपास है। तो आप खुद सोचो कि कहाँ 25 लाख बच्चे, 25 लाख बच्चे और उसमें से 12, 13, 14 हजार बच्चों का सिलेक्शन होना, तो जस्ट इमेजिन कि 24 लाख से ज्यादा बच्चे तो फेलियर हो जाएंगे उस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो मेरा कहने का मतलब है ये टफ इसलिए है क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट ज्यादा है और सीटें कम हैं, क्लियर है। और इसलिए आप देख रहे हो कट ऑफ जो है 90 प्लस जा रहा है। आपको क्वेश्चन जब आप नीट का देखते हो तो आपको इजी लगता है, लेकिन बच्चों इजी क्वेश्चन के साथ साथ आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको 90% एबव स्कोर करना है, क्लियर। अब आ जाते हैं सब्जेक्ट वाइज। इसमें देखो बायो और केमिस्ट्री, बायो और केमिस्ट्री मोस्टली जो है उन बच्चों का अच्छा ही होता है, क्लियर है। नीट की सबसे बड़ी समस्या है फिजिक्स। देखो फिजिक्स ही आज के डेट में आपको, देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको बायो और केमिस्ट्री से मदद नहीं मिलेगी, बायो और केमिस्ट्री तो अच्छा होना ही चाहिए आपका, ये तो मैंडेटरी है। आप आज के डेट में देख लो कि जो भी बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं बायो में आउट ऑफ 360, 340, 345, 350 और टॉपर्स के तो 360 में 360 आ रहे हैं, क्लियर। तो मेरा कहने का मतलब है कि बायो मोर और लेस बच्चों को, बच्चों का अच्छा हो जाता है लास्ट होते होते, अगर वो ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं, एनसीईआरटी पे फोकस कर रहे हैं, बार बार रिवीजन कर रहे हैं, तो बायो उनकी, बायो उनकी अच्छी हो जाती है, ठीक है। केमिस्ट्री भी ठीक ठाक हो जाती है, लेकिन मामला आता है फिजिक्स में। तो जिस बच्चे ने फिजिक्स में ढंग से स्कोर कर लिया उसका सिलेक्शन हो जाता है, और जिसका फिजिक्स रह गया उसको दिक्कत आती है। तो मेरा कहने का मतलब है कि फिजिक्स आज के डेट में आपका समझो कि एक की पॉइंट हो गया है, ये आपके सक्सेस होने और सक्सेस नहीं होने के बीच में ये दीवार की तरह खड़ा है कौन? फिजिक्स। जबकि नीट का जो फिजिक्स है बच्चों, अगर बच्चा ढंग से पढ़े, ढंग से पढ़े तो नीट की फिजिक्स इतनी डिफिकल्ट नहीं है। क्यों मैं बोल रहा हूं? क्योंकि आप क्वेश्चन का लेवल देखो, जिस बच्चे ने थ्रू आउट सिलेबस को अच्छे से किया है, पूरे साल सिलेबस को ढंग से किया है, मतलब पूरे सिलेबस पे उसकी कमांड होनी चाहिए, क्योंकि हर चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। और आप मान लो चार पांच चैप्टर को बहुत अच्छे से कर लो, दो तीन को छोड़ दो, फिर आपको फायदा नहीं है। जैसे कि मान लो मॉडर्न फिजिक्स है, ठीक है, मॉडर्न फिजिक्स है या फिर आपका हीट है, एसएचएम है, ये छोटे-छोटे साउंड है, ये छोटे-छोटे चैप्टर्स होते हैं। बच्चों का सारा फोकस होता है मैकेनिक्स पे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे, मैग्नेटिज्म पे, लेकिन उन छोटे चैप्टर्स पे वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते, जबकि क्वेश्चन तो हर, हर से आते हैं, हर चैप्टर से आते हैं। तो जिसने अपने सिलेबस को प्रॉपर तरीके से बैलेंस किया है उसको मार्क्स मिल जाते हैं। क्लियर है? तो हम लोगों का इस कोर्स में ये पूरा फोकस होगा कि हम लोग पूरे सिलेबस को एक तरीके से, जो डिमांड है हमारा, नीट का जो डिमांड है, उसके हिसाब से हम लोग काम करें, ठीक है ना। तो हर चैप्टर को इक्वली हम लोग वेटेज देंगे, हर चैप्टर को इक्वली वेटेज देंगे जो एग्जामिनेशन का डिमांड है। पहली बात है कि अगर ये जो कोर्स है, ये टारगेट नाम क्यों मैं दे रहा हूं, टारगेट नाम इसलिए दे रहा हूं मैं इसका क्योंकि मेरे को फिजिक्स नहीं सीखनी है, मेरे को उस फिजिक्स को सीखनी है जो मेरे NEET 2025 में रिक्वायर्ड है, है ना। बच्चे यही होते हैं, अपने काम को लेके प्रोफेशनल नहीं होते हैं कि क्या डिमांड है और क्या वो कर रहे हैं, ठीक है ना। हमारा पूरा डिमांड इस बात पे होगा, हमारा पूरा फोकस इस बात पे होगा कि 2025 में हमारे लिए रिक्वायरमेंट क्या है। क्लियर? अच्छा, अब हम लोग एक तो ये समझ में आ गई बात, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो आपका यहाँ पे बुक्स है ना, क्या करें हम लोग, जो हमारे पास जो टाइम बचता है अगले मई के फर्स्ट वीक में होना है और अभी मई का लास्ट वीक हो रहा है, तो अगर अभी से आप सिंसियर होते हो तो एटलीस्ट आपके पास 10-11 महीने हैं टोटल, है ना। 10 महीने मान के चलो, 10 ही महीना मान के चलो, 10 मंथ्स अपने पास हैं, ठीक है ना, नीट की पूरी प्रिपरेशन करने के लिए। अब इस 10 मंथ में आप पहले अपने मटेरियल क्या-क्या आप सॉल्व करोगे उसको लेके बहुत सेलेक्टिव हो जाओ। सेलेक्टिव हो जाओ मतलब कि कुछ भी इसमें नया एडिशन नहीं करना है। जो अभी तक आपने किया है, कोई भी मॉड्यूल किया हो या कुछ भी किया हो, आप उसके ऊपर फोकस करो, ठीक है ना। उसके अलावे आपको जो करना है, जो मैं यहाँ डीपीपी और प्रॉब्लम प्रैक्टिस करवाऊंगा वो आप एडिशन में करोगे। पहले से आपने जो किया है फाइन, आप उसको करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। बार बार बुक चेंज करने से क्या होता है ना कि आप, अगर मैं बोल दूं कि अब ये करना शुरू कर दो, वो करना शुरू कर दो, तो यही होता है कि आप बार बार अगर बुक को चेंज करोगे तो आपका फ्रेम ऑफ माइंड जो है वो बार बार चेंज होगा, तो दिक्कत थोड़ी बहुत आएगी आपको एडजस्टमेंट में। तो मैं यही तो देखो, मोर और लेस जो मटेरियल्स हैं, मतलब जो भी आपका स्टडी मटेरियल्स हैं, मोर और लेस लगभग सेम ही होते हैं, क्लियर है। कोई थोड़ा ज़्यादा मतलब जिसमें कुछ किसी में एग्जॉस्टिव दिया हुआ रहता है, किसी में कम है, ऐसा मतलब मोर और लेस मैं, मेरे को लगता है सब एक, एक दूसरे के कॉपी करके ही लिखते हैं, तो इसलिए उसको लेके आप ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। मैं यहाँ क्या करूंगा, मेरे जो डीपीपी होंगे वो टोटल फोकस्ड होंगे नीट के लिए। अब इस डीपीपी में जो मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा, प्रॉब्लम प्रैक्टिस करवाऊंगा, तो जितना सीट मैं करवाऊंगा आप उसको तो अच्छे से कर ही लेना, ठीक है। उसमें क्या-क्या रहेगा, उसमें एक तो रहेगा आपका नीट का सारा पीवाईक्यू, साथ ही साथ नीट में जेई के पीवाईक्यू भी रिपीट होते हैं, ठीक है ना, जेईई मेन के पीवाईक्यू भी रिपीट होते हैं। तो जेईई मेन के जो सेलेक्टेड अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं वो भी मैं यहाँ डीपीपी में डालूँगा। साथ ही साथ नीट का पूरा पी पीवाईक्यू, इसके अलावा अगर मेरे को एनसीईआरटी का कोई अच्छा क्वेश्चन लगेगा, जो ढंग का लगेगा, जिसके आने की प्रोबेबिलिटी होगी, वो तो होगा ही होगा। और भी मेरे अपने एक्सपीरियंस से जो क्वेश्चन सही लगेंगे कि इसे बच्चे को कर लेना चाहिए, लेकिन याद रखिएगा वो पूरा फोकस मेरा नीट के ऊपर ही होगा। मैं उन्हीं प्रॉब्लम को यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा जो नीट में आते हैं। क्लियर? साथ ही साथ अब बात आती है कि बच्चों की एक कॉमन बीमारी होती है कि उनको लगता है कि यार मेरे को थ्योरी समझ में आती है, प्रॉब्लम मेरे से नहीं बनता। नीट वाले बच्चों का ये अक्सर प्रॉब्लम होता है। बच्चों इसमें क्या है ना कि आपको ऐसा लगता है कि आपकी थ्योरी क्लियर है, प्रॉब्लम नहीं बनता, लेकिन बच्चों इसमें एक प्रॉब्लम है मेरे हिसाब से। ये ऐसा हो नहीं सकता है कि अगर किसी की थ्योरी पूरी तरीके से क्लियर हो और प्रॉब्लम उससे ना बने, वो भी नीट के सवाल ना बने, ऐसा नहीं होता है। कहीं ना कहीं आपके, कहीं ना कहीं आपके जो है वो थ्योरी में भी प्रॉब्लम है। अगर थ्योरी क्लियर रहेगी तो प्रॉब्लम आपसे बनेंगे ही बनेंगे, इसमें कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है ना। कोई भी ऐसा बोलता है तो वो आपको मिसगाइड कर रहा है, समझ गए बात को। तो इसलिए ऐसा है कि ये मेरा जो पूरा लेक्चर होगा, ऐसा नहीं है कि केवल हम लोग प्रॉब्लम प्रॉब्लम पे ही कॉन्सेंट्रेट करेंगे, थ्योरी भी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जो रिक्वायर्ड है हमको नीट के लिए। क्लियर है? तो ये जो मैं करूंगा वो टाइम टू टाइम बताता रहूंगा। अब एक दिन में सारा भाषणबाजी मैं कर नहीं सकता कि ये करेंगे वो करेंगे ये करेंगे टेस्ट करेंगे, वो टाइम टू टाइम मैं आपको बताता जाऊंगा कि ऐसे ऐसे करना है। जस्ट यू ट्रस्ट मी, आप पूरे जो सेशन के लिए आप मेरे पे ट्रस्ट करो और आपको जैसे जैसे मैं बोलूंगा आप वैसे करो। नीट में आपको फिजिक्स प्रॉब्लम नहीं बनेगी, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। बाकी लोग देखो यूट्यूब पे बोले जा रहे हैं 180 आउट ऑफ 180, अब वो बोलने से नहीं होगा दोस्त, करने से होगा। वो उसमें मेरे से ज्यादा आपका रोल है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे लेक्चर के माध्यम से आपको 180 में 180 कैसे ला सकता हूं अगर आप खुद से नहीं पढ़ोगे तो। तो मैं तो बस पढ़ा सकता हूं, अच्छे से पढ़ाऊंगा, लेकिन सारा जो 180 में से 180 लाना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी बातों को फॉलो करते हो। क्लियर है? तो इसका मतलब है न्यूमेरिकल थ्योरी सब कुछ यहां से प्रोवाइड किया जाएगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहें, समझ गए। उसके बाद कोर्स हम लोग कब खत्म करेंगे, कब स्टार्ट करेंगे, खत्म करने के बाद और क्या-क्या करेंगे। देखो जो आपकी लाइव क्लास स्टार्ट करूंगा इस मंडे से मैं करूंगा, ठीक है, मंडे से करूंगा, यानी मंडे हो गया हमारा कितना, twenty seventh of May, twenty seventh of May से मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है।
अब कितने बजे से, देखो स्टार्टिंग के टेन डेज जो होंगे, स्टार्टिंग के टेन डेज में लाइव आने का टाइम थोड़ा वेरी करेगा। उसके बाद मैं एक परफेक्ट रूटीन बना दूंगा। आप कमेंट में भी टाइम सजेस्ट करना मेरे को कि कौन सा टाइम आपके लिए सही रहेगा। उसके बाद मैं देखूंगा मेरे पास वो अवेलेबल टाइम है या जैसे भी है, मैं उसको सेट कर दूंगा। क्लियर है? साथ ही साथ आप ये भी कमेंट में बताना मेरे को कि आपको वीक में चार दिन दो दो घंटे की लेक्चर चाहिए या हर दिन एक एक घंटे की लेक्चर चाहिए। ध्यान से सुनना मेरी बात। अगर वीक में फोर डेज हम लोग टू टू आवर्स की लेक्चर करें या फिर six days one one hour की करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप कमेंट में करके बताना मेरे को, ठीक है? मेरे को दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में मैं कंफर्टेबल हूं। क्लियर? उसके बाद ये हो गया ट्वेंटी सेवेंथ मई से मैं स्टार्ट करूंगा, यानी मंडे से लाइव क्लास, याद रखिएगा। और जो मेरा कोर्स खत्म करने का टारगेट है वो है May last February, last week of February, या तुम मान लो कि फरवरी के अगले साल आ, क्या है 25 है ना, तो वो 28 फरवरी होगा। 28 फरवरी हमारा टारगेट है कि मैं 27 मई को स्टार्ट करूंगा और 28 फरवरी को मैं खत्म करूंगा। क्लियर है? दो चार दिन प्लस माइनस इसमें हो सकता है। और फरवरी में जब कोर्स अपना खत्म होगा उसके बाद भी हमारे पास टोटल दो मंथ बचते हैं, मार्च और अप्रैल। उसमें हम लोग रिवीजन सीरीज, वन शॉट, बाकी सब करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग खाली बैठेंगे, उसमें भी हम लोग काम करेंगे, that is revision classes करेंगे। क्लियर है? तो ये आपका कोर्स ड्यूरेशन रहेगा, ठीक है। डीपीपी सारे जितने भी डीपीपी मैं करवाऊंगा, सारे क्वेश्चंस के जो है वो आपको सेट्स में भेजता जाऊंगा, आप उसके हिसाब से काम करोगे। क्लियर है? इसके अलावे अगर कोई भी, अगर आपका एक्स्ट्रा कोई सजेशन होगा तो आप कमेंट में जरूर लिखना, ठीक है। ये पूरा लेक्चर यूट्यूब पे फ्री ही होगा। और साथ ही साथ, और मेरा अब एक चीज है, आप कुछ काम मेरे लिए आपको करना होगा। एक तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, दूसरी बात है जितना इसको शेयर कर सकते हो करो, क्योंकि देखो मेरे लिए एनर्जी क्या होगी कि आप अच्छे से पढ़ाई करो, फर्स्ट थिंग आपका रिजल्ट हो जाए, और तीसरा आप मेरा चैनल को भी कुछ ग्रो करवाओ, है कि नहीं। मैं रोज रोज बोल नहीं पाता हूं इस चीज को कि जैसे जेई वाले बैच में मैं रोज नहीं बोलता हूं, लेकिन आप शुरू में एक दिन मैंने कहा तो आप जितने आपके दोस्त हैं उनको, उन तक इस बात को पहुंचाओ, इस चैनल को। क्लियर है? और कुछ भी हो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, बताना कि आपको इसमें और क्या मॉडिफिकेशन चाहिए, क्या क्या आपके सजेशन है, है ना बच्चों। तो हम लोग स्टार्ट कहां से करेंगे? हम लोग पहले स्टार्ट करेंगे बेसिक मैथमेटिक्स से। देखो जेई वाले टारगेट में मैं बेसिक मैथमेटिक्स नहीं पढ़ाया, क्योंकि वो बच्चे मैथ के हैं वो ट्वेल्थ पास आउट हैं या ट्वेल्थ स्टडिंग हैं तो उतनी मैथ उनको आती है, लेकिन नीट वाले बच्चों को मैथमेटिक्स में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो मैं आपके कोर्स को स्टार्ट करूंगा बेसिक मैथ से ही, और बेसिक मैथ में भी ऐसा नहीं कि कोई फालतू का मैथमेटिक्स करवाया जा रहा हूं, जो आपको रिक्वायर्ड है, क्योंकि अपने पास फालतू टाइम नहीं है। आपको बायो भी पढ़नी है, केमिस्ट्री भी पढ़नी है, क्लियर है ना? तो टाइम आपके पास लिमिटेड है। ओके बच्चों, तो हम लोग मंडे को मिलते हैं लाइव क्लास में, किसके साथ? बेसिक मैथमेटिक्स के साथ। और लाइव क्लास की टाइमिंग के लिए यूट्यूब का जो मेरे चैनल का कम्युनिटी पोस्ट आप देखते रहना, ठीक है? और थंबनेल से भी आपको पता चल जाएगा कि कितनी बजे लाइव आने वाले हैं। ओके बच्चों, चलो तो स्टार्ट करते हैं मंडे से। बाय।